Margashirsha कृष्ण पक्ष की एकादशी को उत्पन्ना एकादशी कहते हैं। जो उत्पन्ना एकादशी का व्रत और भगवान नारायण की पूजा करते हैं, वह एकादशी लौकिक एवं पारलौकिक दोनों सुखों को देने वाली है। इसका एक बार मुर नाम का दैत्य जो है देवताओं को पराजित करके स्वर्ग पर अधिकार कर लिया। देवता लोग अत्यंत त्रसित होकर के भगवान नारायण के पास गए और भगवान नारायण ने मुर दैत्य से युद्ध किया समस्त देव सेना को लेकर के। लेकिन भगवान ने जब अपने चक्र को छोड़ा, उस समय समस्त दैत्यों की सेना छिन्न भिन्न होने लगी, दैत्य सब भाग गए। अंत में भगवान नारायण बद्रिका आश्रम पहुंचे और वहां सिंहावती नाम की एक गुफा थी, उसमें शयन करने लगे। मुरदैत्य भगवान नारायण को मार डालने का प्रयासरत था और ढूंढते हुए उसी सिंहावती नाम की गुफा में पहुंच गया, जिसमें एक ही दरवाजा था। भगवान नारायण को सोते हुए देखा और सोचा मैं मार डालूंगा, और उसी समय जैसे ही मारने का प्रयास किया, भगवान नारायण के शरीर से एक कन्या उत्पन्न हुई और उसको जो है मुर नाम के दैत्य से युद्ध करती हुई और उसको मौत के घाट उतार दी। इसके बाद भगवान नारायण जब जगे, देखे कि वह भरा भारी दैत्य मरा हुआ पड़ा था। पूछने लगे, आप कौन हैं? तो बताई कि मैं आपसे ही उत्पन्न हूँ और यह मेरे द्वारा ही आपकी कृपा से मारा गया है। भगवान नारायण ने कहा, मैं बहुत प्रसन्न हूँ, जो चाहो वह मुझसे वरदान मांग लो। ऐसा सुनकर के वह कहने लगी, हे प्रभु, यदि आप प्रसन्न हैं तो मुझको वह जो है मैं सब प्रकार की सिद्धि को देने वाली हूँ और समस्त विघ्नों का नाश करने वाली हूँ, और जो मेरे उपवास को करे वह उसको धन, धर्म और मोक्ष प्रदान कीजिए। इस प्रकार से भगवान ने उसका नाम उत्पन्ना एकादशी रखा। जो उत्पन्ना एकादशी भक्तों के, भक्तिमयी माताओं के समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करते हुए भगवत धाम को देने वाली है। इसी जो है, और वास्तव में एकादशी का व्रत प्रारंभ करने वाले जो है इसी अगहन कृष्ण पक्ष एकादशी से सुंदर जो है यह प्रारंभ किया जाता है, वास्तव में विधान है, इसीलिए इसका नाम उत्पन्ना एकादशी है। बोले श्री एकादशी मातु की जय।